हारा सरकार और प्रदेश सरकार के पास तमाम रास्ते हैं कि उस रास्तों को अपना करके एक अध्यादेश ले आए अध्यादेश ने कोई लॉजिक तो दिया होगा वकिल सहाब उसने जब नियोजन रद किया है तो कुस्तो तर्क दिया होगा क्या तर्क था इस निर्ड़े का मननी अनी कोड के जज्मन को लेते हुए उसमें बहुत जादे हमारे बड़े बड़े दोकेट थे वबड़े सीनीय अडोकेट थे थे उंके उनք मैं बात सुन दिजए जिन लोगों ने हमने जो समिशन दिया जो आर्गुमेंट किया उनकी एक लाइन भी नहीं लिखी गई है इस जजमेंट का दुखत पहलू यही है किस वज़ा से आप लोग को क्यों लग रहा है कि वाइस फैसला है अब इसको बायस तो हम मानने सुप्रीम सर्विशनालों को नहीं कर सकते हैं लेकिन हमारे आर्गुमेंट नहीं फैसले के गुन दोस पर तो बात हो सकती हैं कि वह कंटेप्ट अव कोट हो जाए किसी भी फैसल इस निड़े में यह से बाते हमें देखने को अपने को नहीं मिली हैं तो देखिए यह जो फैसले हम कोई कंटेप्ट अव कोट नहीं कर रहे हैं हमारे कंसुशन में हमें प्रावदान है कि हम फैसले के गुन दोस पर बात कर सकते हैं अपना अपनी विरायर रख सकते हैं यह मिलता है तो फिर का तरफ से ठोष जबाब रोटी का सवाल है कि लाग सब्तर हजार परिवार बाहर हुआ है हमारे रोजी रोटी की आप ब्योस्था करो कल पूरे परदेश के लो लखनू में कठा हो रहे हैं और परदेश से हमें मांग करेंगे मानने मुखवंतरी जी से आपक बने पुना अधया पक बनेंगे इसी महार शंकार को भारा सरकार उस परस्ताव परका dest獎 करके हमको पुना अधया पदया क्इट बना सकती हो मुझे पूरा क्व लिश्वास है कि उत्तर प्रदेश की सरकार भारा सरकार हमारे साथ खड़ी होगी एसे बिसम परसितियों में हमारे 1,17,000 परिवारत के रोजी रोटी के लिए हम पुना सिथक थे 17 साल हमने दिया इसमें 17 साल की हमारी सेमाई दी आज माननी हुचितम न्याले के आदेश पर मैं कोई टिपड़ी नहीं कर रहा हूं 17 साल पढ़ाने के बाद एक आप जानते होंगे आपको खुद पता है कि एक जिले में एक तासील होती है तासील का एक लेकपाल चार साल बाद परमोट करके कानून को हो जाता है दस साल बाद परमोट करके वही नाइब तासीलदार नाइब तासीलदार तासीलदार और एक प्रश्डियम हो जाता है। क्या मैं शतरा साल में मेरे अंदर इतनी भी चंपता नहीं है। क्या मेरे पढ़ाई हुए बच्चे अयोग हो गए। आज मेरे बच्चों को देखा जा ऐसी इसी इस्तिती में है। जो लोग अयोगता की बात मिसे करते हैं। मैं ये बात नहीं कह रहा हुग मैं या जो आयोगता की बात मेरे ये डीटे वाले करते हैं। मैं उनसे भी एक चीछ कहना चाहूंगा, कि आप ने अयोगता की बात मेरे साथ तो कर ली। लेकिन आप भी योग हो तो आपने अपनी ट्रेणिंग लीटी सई की, हम ही वहाँ इंचार्ज के रूप में थे पहले तो जो सरवच न्यानले का एक आदेश है कि वह समानकरिय समानवेतन जो हम पर लागू होता है जब हम अध्यापक पत्पे हैं अध्यापक के बराबर बैठ के विद्यालों में पड़ा रहे है तो मैं समान वेतन, समानकारिय का जो नियम है, वो लागू किया जाए। जिससे हमारे सभी सातियों को अध्यापक का वेतन भीतन है। उससे अलग एक समान वेतन समान कार्यका है, उसको क्यों नहीं फोलो किया जा रहा है, देखिए यह अजीब देश है, यहाँ इधोक सिस्टम भी है, अब प्राइपटाइज हो रहा है सब कुछ, सिक्षको को भी ठेके पर लाया गया था, इसको ठेका कही है, ठेकेदारी ठेके लटक रही है, रोजी रोटी का बहुत गंभीर सवाल एक सिक्षक से परा परिवार जुरा होता है, सरकार को दो चीज़े समझने चाहिए, कि क्या वो अभी तुरंत सिक्षक स्टुएंट का जो रेसी है, उसको भरने में सफल हो जाएगी, वो कैसे टीचर को बहाल तो करेग लेकिन जिस तरह का हाल है इस देश में सरकारी स्कूलों में सिक्षा विवस्था का, मैं किसी एक राज या एक सूबे की बात नहीं कर रहा हूँ, उससे सवाल तो उठता है कि आखिर वो कौन लोग जम्वार है, क्या इसके लिए सिक्षा मेंतर जम्वार है, या वो टीचर जो परमानेंट जॉब भी कर रहे हैं, तो सरकारी स्कूलों की हालत खसता है, उसके लिए सरकार भी जम्वार है, विवस्था भी जम्वार है, टीचर भी जम्वार होंगे, लेकिन रोजी रोटी का जो मुद्दा है वो बहुत अहम है, और सरकार को इस पर गंभीरता से सोच ने चाहिए.